पहली काउंसलिंग, दूसरी काउंसलिंग, अब बारी आ गई है तीसरी काउंसलिंग। जी हाँ, बीएसटीसी के अंदर अभ्यर्थी थोड़े दुखी हो रहे हैं, हताश हो रहे हैं, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। जैसा हमने आपको कहा था कि Pre D.El.Ed बोर्ड जो है बीकानेर आपके लिए थर्ड काउंसलिंग जारी करेगा और वो कर ही दिया है। बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। थर्ड काउंसलिंग की पूरी ये जानकारी मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। दोस्तों, यहाँ पर जो है आपको क्या करना है कि जो टोटल शुल्क राशि है तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, वो 8 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच भर देनी है। और साथ ही साथ में आपके पास जो ये ड्यूरेशन है उसके अंदर ही आपको पूरा का पूरा फॉर्म फिलअप कर देना है। अभ्यर्थी द्वारा स्वयं के लॉगिन के जरिए आवंटित अध्यापक शिक्षा संस्था संस्थान में प्रवेश लेने के लिए ऑनलाइन दस्तावेज अपलोड करने की जो डेट है वो भी 8 से 16 के बीच रखी गई है। इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर अपने आप को पूरा तैयार कर लेना है। काउंसलिंग के अंदर जो भाग ले रखे हैं विद्यार्थी वो अपवर्ड मूवमेंट के अंदर भाग ले सकते हैं। साथ ही साथ में ये पूरा का पूरा अपवर्ड मूवमेंट अभ्यर्थियों को शुल्क पूर्व में जमा हो चुका है, अतः उन्हें नवीन आवंटित संस्था में पुनः किसी भी प्रकार का कोई शुल्क जमा नहीं करवाना है। अपवर्ड मूवमेंट से नवीन संस्था आवंटित अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का नवीन संस्था द्वारा पुनः प्रमाणीकरण अनिवार्य है, यानी दोनों जगह आपको वहां पर अटेस्टेशन करवाना पड़ेगा। थर्ड काउंसलिंग के अंदर ये आ चुकी है बहुत शानदार खुशखबरी। बिल्कुल बच्चों, और जिनका भी अभी भी सिलेक्शन नहीं हुआ है, बिल्कुल भी तनिक ना घबराना, तनिक ना परेशान होना, हताश होना। बच्चा आपकी तैयारी आपकी तैयारी सिलेक्शन वाली हो, इसीलिए प्रतिज्ञा परिवार आप लोगों के लिए अपना नया जो बैच है बीएसटीसी का वो शुरू कर चुका है। पिछली बार भी ऑफलाइन सबसे शानदार रिजल्ट हमने प्रोड्यूस किया है, इस बार भी हम शानदार रिजल्ट प्रोड्यूस करने के लिए bstc 2024 के लिए हम पूर्ण रूप से तैयार हैं। ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, हम सभी माध्यम के अंदर उपलब्ध हैं। यदि ऑफलाइन तैयारी करना चाहता है जोधपुर आइए और ऑनलाइन हमारा application Pratigya classes Jodhpur download कीजिए। जी हाँ साथियों, हमारे यहाँ फ्री नोट्स भी अवेलेबल है। यदि हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं आपको free of cost notes available में होंगे। साथ ही साथ में bstc 2024 की तैयारी के लिए हमारे इस कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करें। बच्चों, कोई भी प्रकार का डाउट है हम आपके लिए उपलब्ध है। धन्यवाद, जय हिंद।